कॉंग्रेस संसद गौरव गोगोई निकहा भाजपा सरकार दुवारा संसद में किसानों के अधिकारों के खिलाफ लाए गए तीन बिलो और चीन के मुद्धे पर हम संसद में चर्चा चाहते हैं कि क्या हो रहा है और क्या होने वाला है आज भारत की सीमा सुरक्षा के साथ हम सभी चिंतित हैं आज का समय अनिवाड़िय था कि रक्षा मंत्री बोले कि वो चीन के सीमा पे जो हमारी समस्या है चीन सेना के साथ उस पे भारत सरकार कब अपनी नीती स्पष्ट करेगी चर्चा के द्वारा ये स्टेट्मेंट के द्वारा क्या उनका रवया रहेगा हम चाते थे कि आश्वासन तो मिले रक्षा मंत्री स्वया माज लोकसवा में थे एक आश्वासन तो मिले कि केंद्र सरकार इस चीन के मामले को लोकसवा में कब उठाएगी राजेसवा में कब उठाएगी पर इससे भी वो पीछे पर गए इस छोटी सी बात का भी उन्होंने इस पश्टी करन देना जरूरी नहीं समझा किसान के लिए आज शायद का दिन काला अक्षर से लिखा जाएगा क्योंकि चारो तरफ हम देख रहे हैं कि किसान पीडित हैं उचित मूल्य नहीं मिल रहा व्यापार चौपट है उनके खेत में काम करने वाले को वो जो डेली वेज देना होता है दिहाडी देना होता है वो न लेकिन आज भाजपा सरकार प्रधान मंत्री मोदी जी की नित्रत्र में जो बिल लाए हैं वो किसानों को मदद करने के लिए नहीं कौर्परेट सेक्टर को मदद करने के लिए बड़े-बड़े उद्योग पती को मदद करने के लिए ये बिल लाए हैं किसानों के अधिकार अजोनी पे किसानों के इंकम पे एक प्रहार है है और इसलिये हम इसका घोड हम विरोथ कर रहे हैं संवेदात समेलन में उन्होंने बताया आज संसथ में प्रशनकाल स्थागित किया गया और सभी सवालों के जवाबों को लिख्यत में देने को कहा परन्तु हम अपने सवालों के जवाब रक्षा मंतरी जी से लिख्यत में नहीं प्रशन काल में सामने से चाहते हैं और संसद में हमारी अवास सुनी जाने चाहिए बनावटी कारण के द्वारा आज प्रश्नकाल को जिस प्रका से स्थगन किया जा रहा है ये उचित नहीं है मंत्री मोदे अपने बिल के लिए आज उन्हेंने भाशन दिये तो क्यों वो प्रश्नका उत्तर नहीं देना चाहते उन्होंने कहा कि लिखित में वो प्रश्णों के उत्तर लिखित में देंगे लेकिन हम सभी को पता है कि ये जो लिखित उत्तर उनके अफसरों से आता है देश की अवाम ने अफसरों को नहीं चुना देश के अवाम ने इस सरकार और सरकार के मंत्रियों को चुना है और देश के आवाम की जो आवाज है उस आवाज को अफसरों के द्वारा लिखित उत्तर में नहीं मंत्री मोहदय के स्वयम उनके उत्तर से उनके वानी से आना चाहिए था